ओम शान्ती आज 12 जन्वरी 2023 के अनमूल मतुर महावा के सुनेंगे आज की मुरली में बाबा कहे बाबा आकर तुम बच्चों को एक बहुत सुन्दर हुनर सिखाते है और वो हुनर है मनुष्य से देवता बनने का हुनर जो संगम पर ही सिखाते हैं उसके लिए बाबा कहे तुम श्रीमत पर जितना चलते जाएंगे ये उनर काम करता जाएगा साथी साथ बाबा कहे बक्ति मार्ग में तुम बच्चों का एक यादगार है लेकिन वो यादगार संगम युग का कर्म है संगम युग में हम बच्चे बाब पर एवं विश्व कल्यान के कार्य अर्थ अपने तन, मन, धन, सब कुछ अरपित कर देते हैं तो बाबा कहे उसी का यादगार है कि भक्ती में लोग इश्वर अर्थ दान करते हैं बाबा कहे वास्तों में तुम विश्व कल्यान अर्थ अपना सब कुछ लगाते हैं, इसलिए मनुश्य से देवता बन जाते। तो सुनते हैं आज बाबा के अनमोल मधुर महवात के ओम शान्ती, मीठे बच्चे, बाप उस्ताद ने तुम्हें मनुष्य से देवता बनने का हुनर सिखलाया है तुम फिर श्रीमत पर औरों को भी देवता बनाने की सेवा करो आज की मुर्ली से प्रश्न है अभी तुम बच्चे कौन सा स्रेष्ट करम करते हो जिसका रिवास भक्ती में भी चला आता है उत्तर तुम अभी श्रीमत पर अपना तन, मन, धन भारत तो क्या विश्व के कल्यान अर्थ अरपन करते हो इसी का रिवास भक्ती में मनुष्य इश्वर अर्थ दान करते है उन्हें फिर उसके बदले में दूसरे जनम में राजाई घर में जनम मिलता है और तुम बच्चे संगम पर बाप के मददकार बनते हो तो मनुष्य से देवता बन जाते हो आज की मुरली से पहले गीत बजा है तुने रात गवाई सो कर दिवस गवाया खाकर ओम शान्ती बाप बच्चों को समझाते हैं जब बच्चे समझते हैं तब फिर औरों को समझाते हैं नहीं समझते तो औरों को समझा नहीं सकते अगर खुद समझते औरों को समझा नहीं सकते तो गवाया कुछ भी नहीं समझते कोई हुनर सिखता है तो उसको फैलाता है यह हुनर तो बाप उस्ताज से सीखा जाता है कि मनुष्य से देवता कैसे बनाया जाए देवताएं जिनके चित्र भी है मनुष्य को देवता बनाते हैं तो गोयावद देवता अभी नहीं है क्या गुन गाय जाते हैं? सर्व गुन संपन, सुलेकला संपूर्ण, संपूर्ण निर्विकारे यहाँ कोई मनुषय के तो ऐसे गुन नहीं गाय जाते मनुषय मन्दिरों में जाकर देवताओं के गुन गाते हैं भल, पवित्र तो सन्यासी भी है, परन्तो मनुष्य उन्हों के ऐसे गुण नहीं गाते हैं, वह सन्यासी तो शास्त्र आदी भी सुनाते हैं, देवताओं ने तो कुछ नहीं सुनाया है, वह तो प्रालब्द भोगते हैं, अगले जनम में पुर्शार्थ कर मनुष्य से देव अभी कोई में भी देवताओं जैसे गुण नहीं है, जहां गुण नहीं, वहां जरूर अवगुण है, सत्यूग में इसी भारत में यथा राजारानी तथा प्रजा सर्व गुण सम्पन थे, उनमें सभी गुण थे, उन देवताओं के ही गुण गाये जाते हैं, उस समय और धर्मत थे नहीं, गुण वाले देवताओं थे सत्यूग में और अवगुण वाले मनुष्य है कल्यूग में, अब ऐसे अवगुण वाले मनुष्य को देवताओं बनाएं, गाया भी हुआ है, मनुष्य से देवता की ये करत न लागी वार, ये महिमा तो है परम्पिता पर मात्मा की, है तो देवताएं भी मनुश्य, परन्तु उनमें गुण है, उनमें अउगुण है, गुण प्राप्त होते हैं बाप से, जिसको सत्गुरु भी कहते हैं, अउगुण प्राप्त होते हैं किसे, माया रावन से, इतने गुणवान फिर अउगुणी कैसे बनते हैं, अउगुणी कैसे बनते हैं, सर्वगुण संपन और फिर सर्वगुण संपन कौन बनाते हैं, यह तुम बच्चे जानते हो, गाते भी है, मुझे निर्गुण हारे में कोई गुण ना है, देवताओं के इतने गुण गाते हैं, इस समय तो वगुण किसी में नहीं है, खान पान आदी कितना गंदा है देवताएं है वैश्नों संप्रदाई और इस समय के मनुष्य है रावन संप्रदाई खान पान कितना बदल गया है सिर्फ ड्रेस को नहीं देखना है देखा जाता है खान पान और विकारी पन को बाप खुद कहते हैं मुझे भारत में ही आना पड़ता है ब्रह्मा मुखोंशावली ब्रामन ब्रामनियों द्वारा आपना कराता हूं यह ब्रामों का यग्य है न? वह विकारी ब्रामन मुख्वम शावली यह मुख्वम शावली बहुत फर्क है वो शावकार लोग जो यग्य रचते हैं उसमें जिस्मानी ब्रामन होते हैं यह है बेहत का बाप शावकारों से शावकार राजाओं का राजा शावकारों का शावकार क्यूं कहा जाता है? क्योंकि शावकार भी कहते हैं हमको इश्वर ने धन दिया है इश्वर अर्थ दान करते हैं तो दूसरे जन्म में धनवान बनते हैं इस समय तुम शिव बाबा को सब कुछ तन मन धन अरपन करते हो तो कितना उँच पद पाते हो? तुम श्रीमत पर इतने उँच करम सीखते हो तो तुमको जरूर फल मिलना चाहिए तन मन धन अरपन करते हो वह भी इश्वर अर्थ करते हो कोई के तुरू यह रिवास भारत में ही है तो बाब तुमको बहुत अच्छे करम सिखलाते है तुम यह करतव यह सिर्फ भारत तो क्या परंतु सारी दुनिया के कल्यान अर्थ करते हो तो उसका एवजा मिलता है मनुष्य से देवता बनने का जो श्रीमत पर जैसा करम करते हैं ऐसा फल मिलता है हम साक्षी हो देखते रहते हैं कौन श्रीमत पर चल मनुष्य को देवता बनाने की सेवा करते हैं कितना जीवन परिवर्तन हो जाता है श्रीमत पर चलने वाले ब्रामन ठहरे बाप कहते हैं ब्रामनों द्वारा शूद्रों को बैठ राज योग सिकलाता हूं पांच जार वर्ष की बात है भारत में ही देवी देवताओं का राज्य था चित्र दिखाने चाहिए चित्रो बिगर समझेंगे पता नहीं ये कौन सा नया धर्म है जो शायद विलायत से आता है चित्र दिखाने से समझेंगे ये देवताओं को मानते हैं तो समझाना है कि स्रि नारायन के अंतीम 84 जन्म में परम पिता परमात्मने प्रवेश किया है और राज्य योग सिखला रहे हैं ये उनके 84 जन्म का भी अंत है जो सूर्य वन्शी देवता थे उन सभी को आकर पिर से राज्य योग सिखना है ड्रामा अनुसार पुर्शार्थ भी जरूर करेंगे तुम बच्चे अभी सन्मुक सुन रहे हो और बच्चे फिर इस टेप द्वारा सुनेंगे तो समझेंगे हम भी मात्पिता के साथ फिर सुदेवता बन रहे हैं इस समय 84 जन्म में पूरे बेगर जरूर बनना है आत्मा बाप को सब कुछ सरेंडर करती है ये शरीर ही अश्व है जो स्वाह होता है आत्मा खुद बोलती है हम बाप के बने हैं दूसरा न कोई मैं आत्मा इस जीव द्वारा परंपिता परमात्मा के डाइरेक्शन अनुसार सेवा कर रहा हूं बाप कहते हैं योग भी सिखाओ और सृष्टी चक्र कैसे फिरता है वह भी समझाओ जिसने सारा चक्र पास किया होगा वह इन बातों को जट समझेंगे जो इस चक्र में आने वाला नहीं होगा पर ठहरेगा नहीं ऐसे नहीं सारी सृष्टी आएगी इसमें भी प्रजा ढेर आएगी राजा रानी तो एक होता है न जैसे लक्षमी नारायन एक गाया जाता है राम सीता एक गाया जाता है प्रिंस प्रिंसेस तो और भी होंगे मुख्य तो एक होगा न तो ऐसा राजा रानी बनने के लिए बहुत महनत करने है साक्षी हो देखने से पता पड़ता है दाबा कहे साक्षी हो देखने से पता पड़ता है कि शावकार राजाई कुल का है या गरीब खुलका है कोई माया से कैसे हारते है जो भागनती भी हो जाते है माया एक दम कच्चा खा जाती है इसलिए बाबा पूछते हैं राजी खुशी हो माया के थपड से बेहोश्वा बिमार तो नहीं पढ़ते हो ऐसे कोई बिमार हो पढ़ते हैं फिर बच्चे उनके पास जाते हैं ज्यान योग की संजिवनी बुटी देकर सुर्जीत कर देते हैं ज्यान और योग में न रहने कारण माया एक दम कला काया चट कर देती है श्रीमत छोड मन मत पर चल पढ़ते हैं माया एक दम बिहोश कर देती है बास्तों में संजिवनी बुटी ये ज्ञान की है इससे माया की बेवोशी उतर जाती है ये बाते सभी इस समय की है सीताएं भी तुम हो राम आकर माया रावन से तुमको छुडाते हैं जैसे बच्चों को सिंद में छुडाया रावन लोग फिर चुरा ले जाते थे अभी तुमको फिर माया के चम्बे से सबको छुडाना है बाबा को तो तरस पड़ता है देखते हैं कैसे माया थपड लगाए बच्चों की बुद्धी ही एक दम फिरा देती है राम से बुद्धी फेर रावन के तरफ कर देती है जैसे एक खिलोना होता है एक तरफ राम एक तरफ रावन इसको कहा जाता है आश्चरिवत बाप का बननती पिर रावन का बननती वो खिलोना है एक तरफ राम एक तरफ रावन और सीता जी जैसे गूमती है तो राम के तरफ ही अपना मुख करती है और पीठ रावन के तरफ करती है तो बाबा कहे यहां माया ऐसी है जो थपड मारती है और एकदम मुई फिरा देती है आश्यरिवत बाप का बननती फिर रावन का बननती माया बड़ी दुस्तर है चुए मुआफिक काट कर, खाना खराब कर देती है, इसलिए श्रीमत कभी छोड़नी नहीं है कठीन चड़ाई है न, अपनी मत माना रावण की मत, उस पर चले तो बहुत गुटका खाएंगे बहुत बदनामी कराते हैं, ऐसे सभी सेंटर्स पर है, नुकसान फिर भी अपना करते हैं सर्विस करने वाले रूप बसंद छिपे नहीं रहते, डैवी राजधानी स्थापन हो रही है इसमें सभी अपना-पना पाठ जरूर बचाएंगे दोडी लगाएंगे, तो अपना कल्यान करेंगे कल्यान भी एक दम सुवर्ग का मालिक, कल्यान भी कैसे होता है, एक दम सुवर्ग का मालिक बन जाते जैसे माबाप तक्त नशीन होते हैं तो बच्चों को भी होना है बाप को फॉलो करना है नहीं तो अपना पद कम कर देंगे बाबा ने यह चित्र कोई रखने के लिए नहीं बनाये है इनसे बहुत सर्विस करने है बड़े बड़े शाहुकार लोग लक्ष्मी नाराण का मंदिर बनवाते है परन्तु यह किसको भी पता नहीं है कि यह कब आए इन्होंने भारत को कैसे सुखी बनाया जो सभी उन्हों को याद करते है तुम जानते हो कि मंदिर होना चाहिए एक दिलवाला बाप एक दिलवाले का यह एक ही काफी है बाबा का मंदिर एक ही काफी है लक्ष्मी नाराण के मंदिर से भी क्या होगा वह कोई कल्यान करी नहीं है शिव का मंदिर बनाते हैं वह भी अर्थ रहित उनका उक्यूपेशन तो जानते ही नहीं मंदिर बनावे उक्यूपेशन न जाने तो मंदिर होते नहीं, जो मंदिर बनाते हैं, उन्हों से पूछना चाहिए, लक्ष्मी नारायन कब आये थे, उन्होंने क्या सुख दिया था, कुछ समझा नहीं सकते, इससे सिद्ध है, कि जिन में अउगुण है, वह गुणवान के मंदिर बनाते हैं, तो बच्चों को बहुत सर्विस का शौख होना चाहिए, बाबा का सर्विस का बहुत शौख है, तब तो ऐसे ऐसे चित्र बनवाते हैं, बल चित्र शिव बाबा बनवाते हैं, परंत बुद्धी दोनों की चलती है, रम्मा बाबा शिव बाबा दोनों की बुद्धी चलती है अच्छा मीठे मीठे सिकिलदे बच्चो प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चो को नमस्ते हम रुहानी बच्चो की रुहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते नमस्ते यह एक लास है बाबा का और यह एक लास है 28 जून 1968 का यहां सभी बैठे हैं समझते हैं हम आत्माई हैं बाप बैठा है आत्म अभीमानी हो बैठना इसको कहा जाता है सभी ऐसे नहीं बैठे हैं कि हम आत्मा हैं बाबा के सामने बैठे हैं अब बाबा ने याद दिलाया है तो स्मृति आएगी एटेंशन देंगे ऐसे बहुत है जिनकी बुद्धी बाहर भागती है यहां बैठे भी जैसे की काम बंद है बुद्धी बाहर में कहा न कहा दोड़ती रहती है बच्चे जो बाब की याद में बैठे हैं वे कमाई कर रहे हैं बहुतों का बुद्धी योग बाहर में रहता है वो जैसे की यात्रा में नहीं है टाइम वेस्ट होता है बाप को देखने से भी बाबा याद पड़ेगा नंबरवार पुर्शार्थ अनुसार तो है ही कोई कोई को पक्की आदत पड़ जाती है अमात्मा है शरीर नहीं है बाप नौलेज़फुल है तो बच्चों को भी नौलेज़ आ जाती है अभी वापस जाना है चक्र पूरा होता है अभी पुर्शार्थ करना है बहुत गई थोड़ी रही थोड़ी की भी थोड़ी बची इम्तिहान के देनों में फिर बहुत पुर्शार्थ करने लग पड़ेंगे समझेंगे अगर हम पुर्शार्थ नहीं करेंगे तो नापास हो जाएंगे पद भी बहुत कम हो जाएगा बच्चों का पुर्शार्थ तो चलता ही रहता है दे अभीमान कारण भी कर्म होंगे जहां दे अभीमान है तो वहां भी कर्म जरूर होंगे इसका सोगुना डंड हो जाएगा क्योंकि हमारी निंदा कराते है देअभीमान में आकर बाबा की निंदा कराते हैं तो सोगुना डंड हो पड़ेगा ऐसा कर्म नहीं करना चाहिए जो बाप का नाम बदनाम हो इसलिए गाते हैं सत्गुरु का निंदक ठौर न पारें ठौर माना बाच्शा ही नहीं बाते हैं पढ़ाने वाला भी बाब है और कहां भी सत्संग में एम अबजिक्ट नहीं है यह है हमारा राजयोग और कोई ऐसे मुख से कुछ कहना सके कि हम राजयोग सिकलाते हैं वह तो समझते हैं शांती में ही सुख है वहां तो न दुख न सुख की बात है परमधाम में तो न दुख न सुख की बात है शांती ही शांती है फिर समझा जाता है इनकी तकदीर में कम है सभी से तकदीर उची उनकी है सबी से तक्वीर उंची उंकी है जो पहले से पाट बजाते है वहाँ उनको ये ज्ञान नहीं रहता वहाँ संकल्प ही नहीं चलेगा बच्चे जानते हैं, हम सबी अवतार लेते हैं बिन बिनन नाम रुप में आते हैं, ये ड्रामा है ना हम आत्मय शरीर धारण कर इसमें पाट बजाती है वह सारा रास बाप बैठ समझाते हैं तुम बच्चों को अंदर में अतियंद्रिय सुख रहता है अंदर में खुशी रहती है, कहेंगे ये देही अभीमानी है बाप समझाते भी है, तुम स्टूडन्ट हो जानते हो, हम देवता स्वर्ग के मालिक बनने वाले हैं सिर्फ देवता भी नहीं, हम विश्व के मालिक बनने वाले हैं बाप कहें, तुम जानते हो, हम स्वर्ग के मालिक बनने वाले हैं फिर बाबा कहें, सिर्फ देवताय भी नहीं, हम विश्व के मालिक बनने वाले हैं, यह अवस्था स्थाई तब रहेगी, तब, जब करमातीत अवस्था होगी. रामा प्लैन अनुसार होनी है जरूर, तुम समझते हो, हम इश्वर ये परिवार में हैं, स्वर्ग की बादशाही मिलनी है जरूर, जो जास्ती सर्विस करते हैं, बहुतों का कल्यान करते हैं, तो जरूर उंच पद मिलेगा. बाबा ने समझाया है, क्या समझाया है, यह योग की बैठक यहां हो सकती है, बाहर सेंटर पर ऐसे नहीं हो सकती, चार बचे आना, निश्ठा में बैठना, वहां कैसे हो सकता है, नहीं, सेंटर में रहने वाले भल बैठे, बाहर वाले को भूले चुके भी कहना नहीं है, सम चार बजे सिंतर पर आओ और बैठ करके योग करो बाबा कहे बाहर वाले को भूले चुके भी कहना नहीं है, क्यों समय ऐसा नहीं है, यह यहाँ ठीक है, घर मेही बैठे हैं, वहाँ तो बाहर से आना पड़ता है, यह सिर्फ यहाँ के लिए है। बुद्धी में ज्ञान धारण होना चाहिए, हम आत्मा हैं, उनका ये अकाल तक्त है, तेव आदत पड़ जाने चाहिए, हम भाई भाई हैं, भाई से हम बात करते हैं, अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो, तो विकर्म विनाश हो जाएं, अच्छा, मीठे मीठे रुहानी बच्चों को रुहानी बाप तादा का याद प्यार, गुड़नाइट और नमस्ते, आज की मुरली से भाणा के लिए मुख्य सार है, पहली पॉइंट, ज्यान योग की संजीवनी बुटी से, स्वयम को माया की बेहोशी से बचाते रहना है, मन मत पर कभी नहीं चलना है, दूसरी पॉइंट, रूप बसंद बन सर्विस करने है, मात पिता को फॉलो कर तक्त नशीन बनना है, आज का बात दादा का मधुर रदान हम बच्चों के प्रती है, अपनी शक्ति शाली स्थिती द्वारा, दान और पुण्य करने वाले पूजनिय और गायन योग्य भबा, पूजनिय और गायन योग्य भव, अपनी शक्ति शाले स्थिति द्वारा दान और पुन्य करने वाले पूजनिय और गायन योग्य भव अंतिम समय में जब कमजोर आत्माएं आप संपोन आत्माव द्वारा प्राप्ति का थोड़ा भी अनुभव करेगी तो यही अंतिम अनुभव के संसकार लेकर आधा कल्प के लिए अपने घर में विश्रामी होगी और फिर द्वापर में भक्त बन आपका पूजन और गायन करेगी इसलिए अंति की कमजोर आत्माव के प्रति महादानी वर्दानी बन अनुभव का दान और पुन्य करो यह सेकंड का शक्ति शाली स्थिती द्वारा किया हुआ दान और पुन्य आधा कल्प के लिए पूजनिया और गायन योग्य बना देगा आज का स्लोगन है पर इस थितियों में घबराने के बजाए साक्षी हो जाओ तो विज़ई बन जाएंगे अच्छा ओम शान्ती